राम, वंदे मातरम। आज 640 जिलों के हमारे हजारों कार्यकर्ता जो सीधे लाइन पर जुड़े हैं, नौ सौ छियासठ कॉल्स यहाँ से एक साथ उनके ऊपर हम बात कर रहे हैं और एक एक ज़िले में सैकड़ों सैकड़ों कार्यकर्ता जो इस पूरे अनुष्ठान के साथ में बहुत गहरी निष्ठा से जुड़े हुए हैं, उन सभी 640 जिलों के आ, सभी एक एक ज़िले के सैकड़ों कार्यकर्ता और पूरे देश के लाखों कार्यकर्ताओं को मेरा बहुत बहुत प्रणाम। और इस समय हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण मिशन के संदर्भ में, आगे की कार्य योजना के संबंध में, रणनीति के संदर्भ में बात करना चाह रहे हैं। इसलिए आ, मेरे साथ सभी एक बार मिलकर के ओंकार के पवित्र उद्घोष के साथ आज यह जो राष्ट्र यज्ञ चल रहा है उसके संवाद को हम शुरू करेंगे। तो मेरे साथ आप सब भी उधर से ओंकार के पावन उद्घोष के साथ आज के इस विशेष संवाद का प्रारंभ करेंगे। आइए लंबा गहरा श्वास भर के सभी ओंकार का उद्घोष करते हैं। ओ सभी भाई बहनों को आज योग महोत्सव 2014 23 मार्च को शहीदी दिवस पर, राजगुरु सुखदेव और भगत सिंह के बलिदान दिवस पर पूरे देश में करीब 10 करोड़ लोग एक साथ योग करने वाले हैं। दुनिया के आज तक के सबसे बड़े इस आध्यात्मिक महोत्सव, दुनिया के आज तक के सबसे बड़े इस आयोजन के संदर्भ में हम बात करेंगे और बात करेंगे उस योग महोत्सव से पहले 1 मार्च से डोर टू डोर जाकर के जो हमें कैंपेन करना उसके संदर्भ में, और फिर बात करेंगे हम 23 मार्च के बाद 24 मार्च से फिर एक और बड़ा संग्राम हमारे सामने होगा, क्योंकि फिर 24 मार्च से और प्रखर रूप में हमें धर्म युद्ध देवासुर संग्राम 2014 के लिए भी अपनी पूरी ऊर्जा के साथ इस मैदान जंग में हमें पुरुषार्थ करना है, अभिक्रम करना है। भाई और बहनों, एक बहुत बड़ी बात मैं आपसे कहना चाहता हूं। इस समय देश एक बहुत बड़ी चुनौती के दौर से गुजर रहा है। एक बहुत बड़ा संकट, एक बहुत बड़ा संघर्ष, एक बहुत बड़ी चुनौती।
आज हमारे सामने है और इस क्राइसिस से, इस चैलेंज से इस देश को बाहर निकालना हम सभी सवा सौ करोड़ भारतवासियों की ज़िम्मेदारी है। और इसमें सामाजिक दृष्टि से, आध्यात्मिक दृष्टि से नेतृत्व करने का सौभाग्य भगवान ने हम सबको दिया है, इसलिए हमारी बड़ी ज़िम्मेदारी है। हम एक व्यक्ति नहीं हैं, हम अमृत पुत्र हैं। हम भगवान राम, भगवान कृष्ण, भगवान शिव, पार्वती, सीता, लक्ष्मी, दुर्गा, सरस्वती की संतानें हम ऋषि ऋषिकाओं की संतानें, वीर वीरांगनाओं की संतानें, हम मां भारती के संतानें। हमारा यह धर्म है, यह कर्तव्य है कि हम ईश्वर पुत्र इस धरती पर भगवान का साम्राज्य कायम करेंगे, सत्य, धर्म और न्याय का साम्राज्य कायम करेंगे। हम किसी भी कीमत पर अपने देश को कमज़ोर नहीं होने देंगे, खंड खंड नहीं होने देंगे, टूटने नहीं देंगे, बर्बाद, बंजर, तबाह नहीं होने देंगे। मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूँ, एक वो भी वक्त था जब रोम और मिस्र, इराक, ईरान, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश से लेकर के और इधर त्रिविष्टुप तिब्बत से लेकर के कैलाश मानसरोवर से लेकर के Java, Sumatra, Indonesia, Cambodia, Vietnam तक इतना बड़ा हमारा अखंड भारत था। कुछ कमज़ोर लोग आए और उनके गलत नीतियों के कारण से, उनके गलत निर्णयों के कारण से, उनकी अदूरदृष्टि के कारण से, उनकी अजितेंद्रियता के कारण से, उनके भीतर का पराक्रम ओज तेज कम हुआ, उसके कारण से भारत बोना हुआ। टूटते टूटते, सिमटते सिमटते, खंड खंड होते होते आज तैतीस लाख वर्ग किलोमीटर में भारत सिमट गया। कहां पूरी दुनिया एक तरफ और भारत एक तरफ। इतना शक्तिशाली हमारा राष्ट्र था। और आज भी कुछ लोग ये साजिश कर रहे हैं कि देश आगे ना बढ़े। और मैं यहां से इस बात की शुरुआत इसलिए कर रहा हूँ, एक नई राजनीतिक पार्टी भी देश में साजिश के तहत खड़ी गई और वो पार्टी नहीं, मैं कहता हूँ उसमें गिरोह है। वो उस गिरोह में कुछ एंटी नेशनल एलिमेंट्स हैं, कुछ राष्ट्र विरोधी ताकतें, कुछ चीन समर्थक, अमेरिका समर्थक और चौथा विदेशी पैसे और पुरस्कारों से पोषित व्यक्ति, एनजीओ और कुछ पॉलिटिकल पार्टी। ये चार इस समय देश के लिए सबसे बड़ी चुनौती बनकर के उभरी है। वक्त वक्त पर अलग अलग प्रकार की चुनौतियाँ होती हैं। इस समय क्योंकि राजनीति देश की नियंत्रक शक्ति होती है, उस राजनीतिक शक्ति को कमज़ोर करने के लिए बहुत बड़ी साजिश इन चार ताकतों के द्वारा चल रही है। उन एंटी नेशनल एलिमेंट्स को, उन राष्ट्र विरोधी ताकतों को, उन चीन के सपोर्टर्स को, अमेरिका के सपोर्टर्स को, और जो फॉरेन मनी है और फॉरेन जो पुरस्कार हैं, विदेशी पैसे और पुरस्कारों से पोषित लोग, चीन समर्थक, अमेरिका समर्थक और राष्ट्र विरोधी ताकतें, ये चार ताकतें हिंदुस्तान में एक स्थायी, स्टेबल, स्ट्रॉन्ग, मजबूत, ऑनेस्ट और अनुभवी सरकार देखना नहीं चाहती। ईमानदार, ऑनेस्ट, अनुभवी, जिनके पास एक्सपीरियंस है गवर्नमेंट चलाने का, अनुभवी, ईमानदार, स्थायी और मजबूत सरकार इस देश में कुछ लोग नहीं देखना चाहते। इसलिए एक राजनीतिक अराजकता पैदा कर रहे हैं। मात्र एक पार्टी टारगेट नहीं है मेरा, इसमें बहुत से लोग हैं और इसमें बात एक व्यक्ति की नहीं है। कुछ लोग सोचते हैं कि बाबा मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं, इसलिए कुछ लोगों की आलोचना कर रहे हैं। मुद्दा मोदी नहीं है, मुद्दा है एक हजार लाख रुपए का काला धन देश को कैसे मिलेगा। मुद्दा है ये भ्रष्टाचार कैसे मिटेगा। हर वर्ष करीब दस लाख करोड़ रुपए के घोटाले होते हैं, ये हमें पता होना चाहिए। और ये आपका हक है, ये सवा सौ करोड़ लोगों का हक है, इस देश के हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाइयों का हक है। इन इस हक पर डाका डालने वाले वो चंद लोग इस देश को तबाह करना चाहते हैं। तो मुद्दा है भ्रष्टाचार मुक्त, घोटाले मुक्त भारत कैसे बनेगा। और इन सारे घोटालों की जड़ में एक लुटेरा खानदान है। हमारा खानदानी बैर नहीं है उस खानदान के साथ में, हमारा राजनीतिक बैर भी नहीं है, क्योंकि हमको ना एमएलए बनना, ना एमपी, ना सीएम, ना पीएम, लेकिन हमको देश को बनाना और देश को बचाना है। हम इस भारत माता के बेटे और बेटियां हैं, हमारा धर्म है, हमारा कर्तव्य है कि हमारी आंखों के सामने हम अपने वतन को नहीं लूटने देंगे। तो मैं बात ये कह रहा हूं कि अब सबको इस बात के लिए तैयार होना कि हम अपने देश को किसी भी कीमत पर लुटने नहीं देंगे, बर्बाद नहीं होने देंगे, तबाह नहीं होने देंगे। और जो इस देश में कठपुतली सरकार, कमजोर सरकार बनाना चाहते हैं, उनके हम मंचों में कामयाब नहीं होने देंगे। तो हमारा मकसद है कि भ्रष्टाचार मुक्त, करप्शन फ्री इंडिया हम कैसे बना सकें, यह हमारे लिए चुनौती है। सौ लाख करोड़ रुपए से ज्यादा हिंदुस्तान के बाहर और नौ सौ लाख करोड़ रुपए देश के अंदर इलीगल गोल्ड में, आपको पता होना चाहिए और सबको बताना हमें इस बात को। जब घर घर जाएंगे तो तीन बातें हम इस देश के लोगों को बताएंगे। एक तो इन्होंने रामलीला मैदान में क्या रावण लीला की थी, हमने क्या मांगा था? हमने कहा था काला धन दिलाओ, भ्रष्टाचार मुक्त भारत बनाओ, इस भ्रष्ट व्यवस्था को बदलो, न्यायपूर्ण व्यवस्था बनाओ।
दूसरा, ये एक हजार लाख करोड़ रुपए की लूट के बारे में हमको बताना है। सौ लाख रुपए देश के बारे में इनका, नौ सौ लाख रुपए देश के अंदर इलीगल गोल्ड में, इलीगल लैंड में, इलीगल इंफ्रास्ट्रक्चर में, वो जो है यहाँ पर माइनिंग में, पॉलिटिक्स में, ड्रग्स में और तमाम तरह के काला बाजारी में काला धन लगा हुआ है। एक हजार लाख करोड़ माने एक गांव को मिलेंगे सौ से दो सौ करोड़, एक जिले को मिलेंगे पचास हजार करोड़ से लेकर के एक लाख करोड़। इतना वैभव इस देश में। कौन कहता है देश गरीब है? इसको गरीब बनाया गया है, यहां महंगाई पैदा की गई है। इस देश को चारों तरफ से नोच नोच के खा गई। मैं बार बार कहता हूं ना, भारत हमारे लिए एक मिट्टी का टुकड़ा है, हमारी मां है, और हम अपने अपनी मां के ऊपर अत्याचार नहीं होने देंगे, हम अपनी मां को नहीं लूटने देंगे। ये बातें अपने को लोगों को बतानी है। तो मैं कह रहा था हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती है एक हजार लाख करोड़ रुपए का लूटा हुआ देश का धन देश को वापस दिलाना, और हर वर्ष करीब दस लाख करोड़ रुपए की लूट हो रही है उसको बचाना। और इससे भी आगे की बात है कि इस समय स्वतंत्र भारत में, आजाद भारत में अंग्रेजों के कानून चल रहे हैं, अंग्रेजों की बनाई हुई व्यवस्थाएं चल रही हैं। हमारा हेल्थ सिस्टम, हमारा एजुकेशन सिस्टम, हमारा एग्रीकल्चर सिस्टम, हमारा टोटल का टोटल पूरे देश का स्ट्रक्चर, आईपीसी की आई, आ, आ, जो है सारी की सारी धाराएं, पूरा पुलिस एक्ट, एजुकेशन एक्ट, सारा के सारे एक्ट, हमारा टैक्सेशन का एक्ट, ये सब अंग्रेजों का बनाया हुआ है। ये टैक्सेशन टेररिज्म से, इकोनॉमिक अनार्की से देश को मुक्ति दिलानी पड़ेगी। जिन किसानों को आज तक उनका हक नहीं मिला उनको हक दिलाना पड़ेगा। भारत की भाषाओं को सम्मान दिलाना पड़ेगा। ये सारे काम करने पड़ेंगे। मैं कह रहा था इस समय 2014 में हम चूक गए, बड़ी मेहनत से वातावरण बना है। देश में कभी-कभी ऐसा अवसर आता है जब एक बड़ा परिवर्तन हो सकता है। ये टैक्सेशन टेररिज्म से, इकोनॉमिक अनार्की से देश को मुक्ति दिलानी पड़ेगी। जिन किसानों को आज तक उनका हक नहीं मिला उनको हक दिलाना पड़ेगा। भारत की भाषाओं को सम्मान दिलाना पड़ेगा। ये सारे काम करने पड़ेंगे। मैं कह रहा था इस समय 2014 में हम चूक गए, बड़ी मेहनत से वातावरण बना है। देश में कभी-कभी ऐसा अवसर आता है जब एक बड़ा परिवर्तन हो सकता है। देश एक बड़े परिवर्तन के लिए तैयार है। 700 साल पहले इटली में नेस्त्रादमस पैदा हुआ। नेस्त्रादमस ने कहा था कि ये 2010 और 2020 का जो बीच का काल है ना, उस समय जो है हिंदुस्तान में एक बड़ा परिवर्तन होगा। माफ करना, सात हजार साल पहले की बात बता रहा हूं। नेस्त्रादमस सात हजार साल पहले कह करके चला गया। क्या कह के चला गया? जो है कि भाई हिंदुस्तान में ये होने वाला है।
अब इस बारे में जरा आप बातचीत करते हुए मैं एक बात ही कहना चाहता हूँ। नेस्त्रादमस कहता है कि हिंदुस्तान में एक बड़ा परिवर्तन होगा 2010 के 20 के बीच में। हमारे हिंदुस्तान में एक आचार्य श्री राम शर्मा हुए, उन्होंने भी इसके, इस बात को दोहराया। इससे पहले महायोगी श्री अरविंद ने, स्वामी विवेकानंद ने इस बात को कहा। सब महापुरुषों ने कहा कि 2010 और 2020 के जो बीच का कालखंड है, इस समय हिंदुस्तान में एक बड़ा परिवर्तन होगा और वो बड़ा परिवर्तन अब हमारी आंखों के सामने है। अब जब यूपीए को लग रहा है, जब कांग्रेस को लग रहा है कि उनकी सत्ता अब खत्म होने वाली है, ये पॉलिटिकल सीनियरियो भी देश के लोगों को हमको बताना है कि कितनी ताकत कांग्रेस क्यों ना लगा ले, ये 100 से कम सीटों पर पूरी यूपीए और कांग्रेस सिमट जाएगी। और थर्ड फ्रंट से लेकर के कुछ और दूसरे दल, ये सारे के सारे ये भी जाकर के जो है वो 100 से ज़्यादा सीटों पर नहीं पहुंच पाएंगे। जो थर्ड फ्रंट में सम्मिलित नहीं होंगे और थर्ड फ्रंट में जो सम्मिलित होंगे वो भी 100 से 150 सीटें क्रॉस नहीं कर सकते। अब ऐसे में एनडीए को आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में बीजेपी और उनके समर्थक जो दल हैं, मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए, बीजेपी और उनके समर्थक दलों को 300 से ज्यादा सीटें हमें किसी भी कीमत पर दिलवानी है। अभी जो ओपिनियन पोल चल रहे हैं वो भी सवा दो सौ सीटें तो बताने लग गए हैं, लेकिन हम सवा सौ दो सौ सीटें हमारे लिए पर्याप्त नहीं है। 300 से ज्यादा सीटों के साथ हमें एक स्थायी, मजबूत, स्ट्रॉन्ग, स्टेबल, ऑनेस्ट और एक्सपीरियंस्ड गवर्नमेंट हमें बनानी है। ऐसी सरकार जिसके जो चार चीजें देश को दे सके, सरकारी तंत्र को तभी हम अच्छे से खड़ा कर पाएंगे और सारा षड्यंत्र तब हम मिटा पाएंगे जब देश को एक स्थायी सरकार मिलेगी। कठपुतली सरकार नहीं, कमजोर सरकार नहीं, मजबूत सरकार मिलेगी। तो स्थायी, स्टेबल एंड स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट और ऑनेस्ट गवर्नमेंट, ईमानदार सरकार और अनुभवी सरकार, ये और ये जब सरकार मिलेगी तब देश की नीतियां बदलेंगी, तब देश को एक अच्छा नेतृत्व मिलेगा जिनकी नीयत अच्छी है। मैं बार बार कहता हूं, देश चलता है नीतियों से, देश चलता है नेतृत्व से और देश चलता है नीयत से। हमने मोदी जी को समर्थन इसलिए दिया क्योंकि मोदी जी की नीयत ठीक है और मोदी जी के अंदर एक विराट नेतृत्व की वाला आभा मंडल है, वो इस देश का महानायक होने का मादा रखता है। उसके अंदर भगवान ने वो शक्ति दी, वो पराक्रम दिया, वो भगवान के विधान से तैयार हुआ है। एक साधारण से घर में, एक चाय बेचने वाले एक छोटे से परिवार में, जिसको आज समाज में अति पिछड़ी जाति कहा, कहा जाता है, ऐसी एक तेली जाति में वो व्यक्ति पैदा हुआ। हमने कभी भी जातिवाद को प्रश्न नहीं दिया। हमारे लिए तो मानवतावाद, अध्यात्मवाद, राष्ट्रवाद ये सबसे ऊपर है और मनुष्य जाति ही एकमात्र जाति है। बाकी जातियां तो वक्त के साथ लोगों ने बना दी। एक ऐसा व्यक्ति जो सारी जातियों को, सारे सारे मजहबों को, सवा सौ करोड़ हिंदुस्तानियों को आगे ले जाना चाहता है, सबके जीवन में खुशहाली लाना चाहता है, सबका पूरी ईमानदारी से विकास करना चाहता है, एक ऐसा व्यक्ति आज देश के सामने खड़ा हुआ है। तो मोदी जी के अंदर नेतृत्व की क्षमता है, मोदी जी के, की नीयत ठीक है और मोदी जी ऐसी नीतियों को लाना चाहते हैं जिससे कि हिंदुस्तान दोबारा से पूरे विश्व का आर्थिक दृष्टि से और आध्यात्मिक दृष्टि से नेतृत्व कर सके। चीन अमेरिका कभी नहीं चाहेंगे, राष्ट्र विरोधी ताकतें कभी नहीं चाहेंगी देश ताकतवर बने। और विदेशी पैसे और पुरस्कारों से पोषित जो लोग हैं उनकी जड़ें कहां कहां जुड़ी हैं, आप जब सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे। इन सारी चीजों को हमें ध्यान में रखना है। जो भी बड़ा परिवर्तन देश में देखना चाहते हैं और करना चाहते हैं, उनको तमाम तरह की जो कॉन्स्पिरेसीज चलती हैं, षड्यंत्र चलते हैं, उनके बारे में सावधान होना बहुत जरूरी है। मैं बात अब आगे ये कहना चाहता हूं, अब हम इस लक्ष्य को मुकाम तक कैसे पहुंचाएं, हम कैसे काम करें, किस रणनीति के तहत काम करें, किस कार्य योजना, हमारी स्ट्रेटेजी क्या हो, हमारा मैकेनिज्म क्या हो, जिससे कि हम रिजल्ट ओरिएंटेड साइंटिफिक कंक्लूजन तक पहुंचने वाला काम कर सके। जब तक हम रिजल्ट ओरिएंटेड काम नहीं करेंगे, किसी साइंटिफिक कंक्लूजन तक नहीं पहुंचेंगे, तब तक हमारी सब बातें बेकार हैं। तो मैं कह रहा था चुनौतियां बहुत हैं। जल जंगल जमीन, पूरा हिंदुस्तान नीलाम हो चुका है। देश में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, आध्यात्मिक, आर्थिक, राजनीतिक रूप से एक अराजकता सी पैदा हो चुकी है और इस अराजकता से देश को बाहर निकालना ही हम सबका कर्तव्य। मैं कह रहा था मैं एक व्यक्ति नहीं हूं, सबको ये सोचना है मैं संपूर्ण राष्ट्र के अभिव्यक्ति हूं, मैं भारत हूं, मैं इस धरती पर भगवान का प्रतिनिधि हूं, मैं अमृत पुत्र हूं, मैं इस देश को आगे बढ़ाऊंगा, मैं स्वयं राम और कृष्ण की संतान हूं, मेरा एक कर्तव्य है कि मैं इस देश को आगे लेकर के जाऊंगा। इस भावना से अपने को सबको काम करना है, नहीं तो कल देश ही नहीं बचेगा तो मैं और आप कैसे बचेंगे? कैसे, कहां यहां हिंदू बचेगा, कैसे यहां का मुसलमान बचेगा, कैसे बचेगा सिख और ईसाई मेरे भाई। इसलिए आज अपने सामने बहुत बड़ी चुनौती है कि बड़ी मेहनत के बाद 2014 में एक बड़ा परिवर्तन का वातावरण बना है और यह परिवर्तन अवश्यम भावी है। बस इसमें हमें निमित्त बनकर के काम करना है, जिसको योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, निमित्त मात्रम भव सव्यसाची।
योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण का उद्घोष फिर से आपको याद दिलाता हूं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, कालोस्मि लोक क्षय प्रवृत्त लोकान समाहृतम यह प्रवृत्त ऋतेपि त्वां न भविष्यन्ति सर्वे एव स्थिताः प्रत्यनीकेषु योद्धा तस्मात् त्वम् उत्तिष्ठ यशो लभस्व जीत्वा शत्रुन् भुङ्क्षस्व राज्यं समृद्धं मया एवेति निहिता पूर्वमेव निमित्त मात्रं भव सव्यसाचिन्। क्लभ्य मास्म गम पार्थ नैतत्त्वोपपद्यते क्षुद्रम हृदय दौर्बल्यम त्यक्त्वा उत्तिष्ठ परन्तप परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। तो इस समय इस पाप धर्म अन्याय अनीति का विनाश करने के लिए पैदा हुआ है, तो अपना कर्तव्य निभा, कायरता नपुंसकता की बुजदिली की बातें छोड़, अपने हृदय की संकीर्णता मिटा, निराशा की बातें छोड़। आदरणीय मोदी जी भी बार बार कहते हैं ना, आशावादी बनो भाई, मैं आशावादी हूं। जो भी बड़े परिवर्तन के लिए खड़ा होता है ना, चारों तरफ से संकट बात आते हैं। भैया ये सफलता का मुकुट इतना ही आसानी से मिल जाता हो तो फिर तो हर किसी के माथे पर सज जाएगा। इसलिए चरेवेती चरेवेती आगे बढ़ते रहना, पथ का विधान है, उसमें बाधाएं आएंगी, लेकिन भागवत मुहूर्त है ये। इस समय परिवर्तन का काल है, ये परिवर्तन अवश्यंभावी, इसमें हमें निमित्त बनना है और अपने पुरुषार्थ से, अपने हाथों से, अपनी आंखों के सामने हमें भारत को वैभवशाली देखना है। अब अपने को करना क्या है, मैं उसका क्रमशः यहाँ से कहना चाहूँगा। और आज आप से जो संवाद हो रहा है, हम इसको आस्था पर भी प्रसारित करेंगे, जिससे कि करोड़ों लोगों तक एक बात पहुंचे। लेकिन उन करोड़ों लोगों तक तो ये बात भिन्न भिन्न प्रकार से पहुंचती रहती है। आप लोगों के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि पतंजलि योग समिति, महिला पतंजलि योग समिति, भारत स्वयं युवा भारत, किसान पंचायत, पाँच पाँचों संगठनों के जो पांचों इकाइयों के जो प्रभारी हैं, जो जिला प्रभारी हैं, तहसील प्रभारी हैं, जो प्रखंड, वार्ड, बूथ और ग्राम प्रभारी हैं, उनके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी इसलिए होगी क्योंकि अब इस परिवर्तन की दिशा को आप तय करेंगे। वोटों का पोलराइजेशन, ध्रुवीकरण आपको करना है। और आ, मैं शुरुआत अब एक एक बिंदुवार करना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि जितने भी आ, आज लाखों कार्यकर्ता इस फ़ोन कॉल के माध्यम से अब जुड़े हैं और शाम को और सुबह फिर जो आस्था के माध्यम से जुड़ेंगे, मैं उनके भी माध्यम से एक आह्वान ये करना चाहता हूं कि अब वो इन आगे कहे जाने वाले बिंदुओं को नोट कर लें और फिर इन इन बिंदुओं के आधार पर आगे की कार्य योजना बनाएं। ये हमारे आगे की स्ट्रेटेजी, ये आगे का हमारा मैकेनिज्म, आगे की हमारी वर्किंग पॉलिसी, पूरी आगे की कार्य योजना होगी। और बिना कार्य योजना के, बिना किसी जो है बड़ी रणनीति के कोई रण जीता ही नहीं जा सकता। मैं बार बार कहता हूँ, रणनीति में दो शब्द, एक रण एक नीति। तो नीति पूर्वक हमें आगे बढ़ना पड़ेगा यदि रण को जीतना है। तो सबसे पहली बात, पहले राजनीतिक नेतृत्व पेट से पैदा होता था, आज राजनीतिक नेतृत्व वोट से पैदा होगा।
जो है षड्यंत्रकारी षड्यंत्र करते रहे, हमें कोई उसके बारे में जागरूक जरूर रहना, लेकिन अपना काम करना है। हमें क्या करना है? हमें ये करना है कि आज देश में सबसे पहले वोट के बारे में बात कर रहा हूं, और अभी सभी जिलों को ये जो है वोटर हैं भारत के भाग्य विधाता। हम बचपन से गाते आए हैं, जन गण मन अधिनायक जय हो भारत भाग्य विधाता। पहले तो जॉर्ज पंचम की स्तुति में गीत गाया था, अब आ, हिंदुस्तान के लोगों को पता ही नहीं लगता कि हम जन गण मन अधिनायक जय हे अब बो, बोलते रहते हैं, लेकिन ये भारत भाग्य विधाता कौन है? भारत भाग्य विधाता इस देश के वोटर हैं, इस देश के सवा सौ करोड़ लोग हैं, आप हैं। तो मैं कह रहा था एक एक वोट में देश की सरकार बदलने की ताकत है। अब सत्ता और व्यवस्था परिवर्तन का रास्ता देश के वोटर्स को तय करना है, और वोट ये आपका जन्मसिद्ध अधिकार है। ये वोट इस देश को बदलने की ताकत रखता है। ये वोट तय करेगा देश का प्रधानमंत्री कौन होगा। और हमें क्या करना है? हमें नेशनलिस्ट लोगों का एक वोट बैंक बनाना है। आज तक जाति और मजहब के नाम पर वोट बैंक बनता रहा है। अब देश के लिए देशभक्तों का वोट बैंक, इसको हमने नाम दिया है नेशनलिस्ट वोट बैंक। और नेशनलिस्ट वोट बैंक के लिए जब हम एक मार्च से घर घर जाएंगे, क्योंकि अभी आज मैं आपसे बात कर रहा हूं और अगले संडे को, माने अगला संडे होगा तेईस फरवरी को, तेईस फरवरी को आपको क्षेत्रीय बैठकें करनी है फिर, और उसमें एक एक बैठक में जो है जो तहसील स्तर पर होंगी और नीचे वो प्रखंड, वार्ड, ग्राम और बूथ स्तर पर होंगी। बूथ स्तर की बैठक में दस से बीस व्यक्ति, ग्राम की बैठक में दस से बीस व्यक्ति, और जो प्रखंड और वार्ड स्तर की बैठक है उसमें कम से कम जो है पच्चीस से पचास व्यक्ति, और जो हमारी तहसील स्तर की बैठक है उसमें कम से कम एक एक बैठक में सौ सौ व्यक्तियों को हमें इकट्ठा करके और फिर आगे की ये पूरी कार्य योजना बतानी है। देखो ये काम इस तरह से हम करेंगे तो जो मैं जिस परिणाम तक आपको ले जाना चाहता हूं कि तीस करोड़ लोगों का वोट बैंक हमको तैयार करना है। आदरणीय मोदी जी ने कहा था कि भाई बीस करोड़ वोट जिसको मिलेंगे उसकी केंद्र में सरकार बनेगी। इस समय देश के अस्सी करोड़ वोटर हैं, आठ करोड़ वोटर ऐसे हैं जिनका जो है वोटर लिस्ट में नाम नहीं है। माने आठ करोड़ वोटर ऐसे हैं जिनको अभी वोटर लिस्ट में जो लिस्ट, जिनकी लिस्टिंग नहीं है, जिनके नाम नहीं है, उन आठ करोड़ नए वोटर्स जिनकी उम्र अठारह से पच्चीस साल की, वो उन वोटर्स के भी मतदाता सूची में हमें उनका रजिस्ट्रेशन कराना है, उनको भी उनका जो मतदान का आईडी मिलता है वो मतदाता पहचान पत्र उनको दिलाना है हमको। तो ये काम भी अपने को करना है। तो अस्सी करोड़ इस समय लोग हैं और आठ करोड़ में से हम पांच करोड़ भी जोड़ पाए तो पचासी करोड़ लोग हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री कौन होगा ये तय करते हैं। दुर्भाग्य है कि इस देश में करीब एवरेज पहले तो 50 प्रतिशत तक लोग वोट नहीं करते थे, लेकिन इस बार हमारी कोशिश होगी कि हम 80 प्रतिशत तक लोगों का वोट कराएं। अब 80 अब प्रतिशत भी लोग वोट करते हैं तो करीब करीब जो है पच्चीस करोड़ लोग तो उसी से भारी हो गए, तो बच गए जो है साठ करोड़। साठ करोड़ में जो है अलग अलग पार्टियों को वोट मिलते हैं, तो उसमें कुल मिलाकर के बीस करोड़ से ज्यादा लोग, इसलिए मैं कह रहा हूं तीस करोड़, मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता, इसलिए मैं कहता हूं पच्चीस से तीस करोड़ लोगों का एक हमें वोट बैंक बनाना है। आ, इस अभी जो कांग्रेस इस समय देश में राज कर रही है उसको बारह करोड़ से ज्यादा लोगों के वोट बने, वो दो सौ से ज्यादा सीट उसने पाई और केंद्र में सरकार बनाई। हमको उसने वो बारह करोड़ वोट पाकर के सरकार बना सकती है, तो बीस करोड़ से ज्यादा वोट पाकर के तो हम सौ प्रतिशत सरकार बनाएंगे। इसलिए मैं कहा पच्चीस से तीस करोड़ लोगों का वोट बैंक हमें तैयार करना, उसके लिए क्या क्या करना है उसके बारे में आप सुनिए जरा। पहली बात, आप इस बैठक के बाद भी आप लोगों को बैठ करके तय कर लेना है कि किस किस तरह से ये आगे काम करना, कार्य का डिस्ट्रीब्यूट करना है। और अट्ठाईस फरवरी से पहले, माने पच्चीस तेईस फरवरी की आपकी दूसरी बैठक हो जाएगी, तो पच्चीस से अट्ठाईस फरवरी के बीच एक एक कार्यकर्ता और उस कार्यकर्ता को जहां जहां कार्य दिया गया है उस कार्य क्षेत्र का नाम, कार्यकर्ता और कार्यकर्ता का मोबाइल, ये सभी कार्यालय प्रभारियों की ओर से, सभी जिला प्रभारियों की ओर से अपने हरिद्वार मुख्यालय पहुंच जाएगा। तो एक एक कार्यकर्ता का फोन नंबर और उसका किस एरिया में उसको काम करना है वो आपको लिख करके भेज देना है। आ, मेरा ये विचार है कि कम से कम एक कार्यकर्ता को पाँच सौ घरों तक जाना है। मैं स्वयं जो है एक मार्च से पाँच सौ घरों से इस अभियान की शुरुआत करूंगा और खुद मैं पाँच हजार से ज्यादा घरों तक स्वयं जाऊंगा। मैं पाँच हजार तो थोड़ा बोल रहा हूं, हो सकता है मैं पचास हजार घरों तक खुद जाऊं, ये मेरा लक्ष्य है। मैं स्वयं जब पाँच हजार से ज्यादा घरों तक जाऊंगा तो मैं आपसे भी ये अपेक्षा करूंगा, मैं स्वयं पाँच सौ घरों से इस अभियान की शुरुआत करूंगा और पाँच सौ घरों से शुरू करके पाँच सौ घरों से मैं स्वयं शुरुआत करके पाँच हजार और पचास हजार घरों तक मैं स्वयं जा सकता हूं। तो भैया आप पाँच सौ घरों भी नहीं जा सकते। मैं छोटी सी बात कहता हूं, एक कार्यकर्ता को ये दो से चार घंटा भी वो हर रोज़ टारगेट करके डोर टू डोर कैंपेन में जाता है और 20 घरों में, मात्र 20 घरों में एक दिन में जाता है, तो पाँच दिन में 100 घर और 25 दिन में 500 घर पूरे हो जाते हैं। तो आप कभी 10-20 घर इधर उधर भी हुए तो 23 मार्च तक, 1 मार्च से शुरू करके 23 मार्च तक एक एक कार्यकर्ता 500 घरों में जा सकेगा, जाना ही है उसको। ये आपको एरिया बांट लेना है और एक कार्यकर्ता को जिम्मेदारी दे देनी। वो कार्यकर्ता अपने साथ फिर 5-10 कार्यकर्ता तो उसके साथ और तैयार हो जाएंगे, एक के साथ तो 10 तो आराम से तैयार हो जाते हैं। अरे एक आदमी जब ताश खेलने के लिए, बीड़ी सिगरेट शराब पीने के लिए जब 10-20 लोगों को जोड़ सकता है, एक जो है जो बंदरी का खेल दिखाते हैं वो लोग भी जो है 50 लोगों को जोड़ लेते हैं, हमारे लिए क्या बड़ी बात है। खैर मैं आपको कह रहा था मैकेनिज्म ये होगा कि एक कार्यकर्ता रोज कम से कम 20 घरों में जाएगा। रोज वो 20 घरों में जाता है तो 5 दिनों में वो 100 घरों तक चला जाता है, 25 दिनों में वो 500 घरों तक चला जाता है। हमको पहले चरण में तो ऐसे ही रखना, उसके बाद और कार्यकर्ता आपको मिल जाएंगे और उसके बाद तो हमें एक एक घर में दो दो तीन तीन बार जाना है और क्या क्या करना है वो आपको आगे मैं बताता हूँ। सबसे पहले जब हम ये तय कर लेंगे कि ये जो है हमारा एरिया है कार्यकर्ता का और उतने घरों में कार्यकर्ता को जाना है। इस समय मैंने कहा था दो ही हमारे काम सामने महत्वपूर्ण कार्य, एक योग की कक्षाएं जहां से हमें कार्यकर्ता मिलेंगे और फिर दूसरा जो है डोर टू डोर कैंपेन। ये दो काम अपने को करने हैं, एक डोर टू डोर कैंपेन, दूसरा योग की कक्षाएं। योग की कक्षाओं से और नए कार्यकर्ता हम तैयार करेंगे, उनको ट्रेनिंग भी देंगे और वहाँ से उनको जो है माइंडसेट हम इस देश के काम के लिए तैयार करेंगे। अब योग की कक्षाएं तो हमारे जो योग शिक्षक लगा रहे हैं उनको जो है मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि ये सारा कार्य का की नींव, आधारशिला आप ही लोगों ने रखी है और मैं भी आज यहाँ बैठा हूँ और 200 से ज़्यादा दुनिया के देशों तक और हिंदुस्तान के सवा सौ करोड़ लोगों तक यदि मैं पहुँचा हूँ तो इसके लिए योग ही माध्यम बना है। इसलिए योग तो हमारा जो है वो इस कार्य का आधारभूत है, उसको तो किसी भी कीमत पर हमें छोड़ना ही नहीं है। दूसरा, डोर टू डोर कैंपेन में अब एक मार्च से जब जाएंगे तो क्या-क्या काम करना है, मैंने कुछ बिंदु नोट किए हैं, आप सब भी उसको नोट कर लेंगे। और मैं चाहूँगा कि अभी जो संवाद में जुड़े हैं वो सब कार्यकर्ता भी और बाद में जो आस्था के माध्यम से जुड़ेंगे उन सब कार्यकर्ताओं को मैं कहूँगा कि हर एक कार्यकर्ता इन मुख्य 10-12 बिंदुओं को नोट कर ले। सबसे पहली बात, डोर टू डोर कैंपेन में जाते समय हमने एक जो है वेशभूषा सुनिश्चित की है। तो एक झोला सब कार्यकर्ताओं के पास में रहेगा और वो झोला जो है एक ज़िले को हम 500 झोला अभी भी एक एक ज़िले को 100, 200, 250 झोले दे चुके हैं। अभी एक एक ज़िले को हम ये 500, हमने तय किया कि 500 कार्यकर्ता एक ज़िले में होते हैं और वो 500 कार्यकर्ता जो है वो पाँच पाँच सौ घरों को टारगेट करते हैं तो 2.5 लाख घरों तक हम पहुंच जाते हैं। एक बात याद रखना, मैं बहुत गंभीरता से इस बात को कह रहा हूँ। आप ये सोचेंगे कि जो प्रत्याशी खड़े किए जाएंगे, राजनेताओं के भरोसे आपने इस परिवर्तन को छोड़ दिया तो परिवर्तन नहीं होगा। और वैसे भी क्या ये संभव है कि एक जो एमपी का प्रत्याशी है वो ढाई लाख घरों तक पहुंच पाए? कभी नहीं पहुंच सकता। इसलिए परिवर्तन का काम तो हम लोगों को ही करना है। ये जो है ये एक झोला होगा और इस झोले में प्रचार सामग्री होगी जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, और इसके साथ साथ कुछ और बातों की ओर संकेत कर रहा हूँ। एक झोला, फिर एक सबके गले में जो पीले कलर का बैच जो पाँच फरवरी का आदरणीय मोदी जी, राजनाथ जी आदि ने भी पहना हुआ था, एक तरफ स्वस्थ भारत समृद्ध भारत और वो भारत जो है बैच जो है वो पहन करके अंगवस्त्र, तो अंगवस्त्र बैच, बैच जो है वो सबको मिलेगा। बैच एक एक जिले को हम दो दो हज़ार भेज रहे हैं। अंगवस्त्र बहनें और बुजुर्ग जो टी शर्ट नहीं पहन पाएंगे, टी शर्ट एक एक जिले को पाँच पाँच हज़ार भेज, पाँच पाँच सौ भेज रहे हैं। एक जिले को पाँच सौ झोला, पाँच सौ टी शर्ट, अंगवस्त्र ढाई सौ, बहनें और बुजुर्ग जो है वो विशेष विशेष रूप से उसको धारण कर सकेंगे। जो टी शर्ट पहने हुए होंगे उनको जो है ये इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अंगवस्त्र की। बैच सब लगा करके रखेंगे, उससे दूर से पहचान हो जाती है कार्यकर्ता की और एक वातावरण बनता है। एक मार्च से ज़मीन और आसमान पर चारों ओर भारत स्वाभिमान दिखना चाहिए, इस तरह का एक वातावरण बनाना है। एक एक जिले को पाँच से दस हज़ार झंडे बाद में जरूरत पड़ेगी तो दूसरी खेत में भेज दिए जाएंगे। ये अट्ठाईस फरवरी से पहले ये सारा सामान, माने एक जिले को पाँच से दस हज़ार झंडे, एक जिले को पाँच सौ झोला, टी, पाँच सौ टी शर्ट, दो हज़ार बैच और ढाई सौ जो है अंगवस्त्र, ये एक एक जिले को मिल जाएगा। अब आपको लोकल लेवल पर क्या करना है, वोटर हैं भारत के भाग्य विधाता, ये एक आपको जिला स्तर पर तैयार कराना है, ये पूरा मैटर आपको मिल जाएगा। आप इसको बहुत अच्छे से प्रिंट करवा लेना। इसमें सारे इशू दिए गए हैं कि हमें देश को जो है वोट, वोट की ताकत क्या है, वोटर्स की ताकत क्या है, परिवर्तन क्यों जरूरी है, देश की कैसे लूट हो रही है, कौन सी ऐसी ताकतें जो देश में कमज़ोर और कठपुतली सरकार देखना चाहती हैं और स्थायी, मजबूत, अनुभवी और ईमानदार सरकार देश में नहीं देखना चाहती, और इस तरह के जो अनार्किस्ट लोग हैं, जो अराजक लोग हैं, वो एक जो पूरा गिरोह बन चुका है पूरे देश में एक राष्ट्र विरोधी ताकतों का, और जो इसको इंटरनेशनल एलिमेंट्स और बाहर के भी जो राष्ट्र विरोधी ताकतें उनका समर्थन कर रही हैं। और फिर इससे देश को क्या मिलेगा, जो है भारत स्वाभिमान के मुद्दों पर सहमत प्रधानमंत्री बनने से आपको वह देश को क्या मिलेगा, कि ये सारे विषय है। आपको जब डोर टू डोर कैंपेन जाएंगे तब भी लोगों से बताएंगे कि भैया हम एक परिवार से एक या दो व्यक्तियों को नौकरी दिलाएंगे। जब एक अच्छी सर, सरकार बनेगी तो करीब 20 करोड़ लोगों को तो हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में ही नई नौकरियां दिला पाएंगे और डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर। तो बाकी ये सारे मुद्दे जो है टैक्सेशन का, इकोनॉमिक पॉलिसीज़ का और किसानों का, भाषाओं का, ये सारे मुद्दे आप लोगों को जब लोगों के सामने जाएंगे तब ये रखेंगे। और चुनाव के पहले अपने को दो काम तुरंत कौन से करने, तो ये एक ये पंपलेट आपको वहीं ज़िले में छपवाना है।
एक योग महोत्सव का जो पंपलेट है वो आपको ज़िले में छपवाना है। ये सारा मैटर तैयार हो चुका है, ये आप सब ज़िले की जो ईमेल आईडी है उनके ऊपर पहुंच जाएगा। तो योग महोत्सव का पत्रक और ये वोटर्स वाला पत्रक या आपको जो है वहाँ ज़िले स्तर पर छपवाना है। स्वदेशी का पत्रक और स्टिकर ये हिंदी में तो आपको यहाँ से भेज दिए जाएंगे, फिर स्थानीय जो भाषाएं हैं उनमें आप वहाँ छपवा सकेंगे। उसके लिए आपको सेवा सहयोग सबको प्रेषित कर दिया गया और प्रेषित कर दिया जाएगा। तो ये कुछ बातें थी। अब मैं योग निर्देशिका आप लोगों को वहाँ स्थानीय स्तर पर छपवानी, जिसमें अपने योग शिक्षक शिक्षक और सक्रिय कार्यकर्ताओं के नाम हो। योग महोत्सव की जो स्मारिका है जो है उस योग निर्देशिका वो आपको वहाँ तैयार करनी है। और योग महोत्सव के लिए स्थान का जो एनओसी लेना है शहर के बीच में, वो गैर सरकारी हो, क्योंकि अभी कुछ दिनों के बाद में आचार संहिता लागू हो जाएगी, उसमें दिक्कत ना आए। सत्ताईस अट्ठाईस फरवरी तक आपको ये सब काम हो जाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और सत्रह फिर मार्च से योग सप्ताह तहसील लेवल पर भी सबको शुरू कर देना है। और एक जिला स्तर पर एक समन्वय समिति भी हम बनाएंगे, जो स्थानीय जो प्रत्याशी होंगे जो एमपी के इलेक्शन के लिए, उन स्थानीय प्रत्याशियों के साथ कोऑर्डिनेशन का काम भी कोऑर्डिनेशन कमेटी करेगी। ये कुछ बातें आपको मुझे बतानी थी। अब वर्किंग में अपने को कैसे कैसे क्या क्या करना है। सबसे पहला काम, जब डोर टू डोर कैंपेन में जाएंगे तो उन लोगों से पहले बात करनी है कि भाई हम आपको चाहते हैं कि आप योग महोत्सव में सम्मिलित हों। सबसे पहले ये कैंपेन के हमारे दो दौर चलने हैं। तो पहले दौर के कैंपेन में जो है हमको जब डोर टू डोर कैंपेन के लिए जब जब हम जाएंगे तो उस दौरान और तब तक हमारे सभी जो आपको पहले जो दिया गया था योग महोत्सव और धर्म 2014 की तैयारी के लिए तीन चरण का कार्य, तो हर एक जिला के अंदर जिला कार्यालय और जिला प्रभारी और एक एक ज़िले में डेस्कटॉप कंप्यूटर, कलर्ड प्रिंटर और वो सारा एक एक जो है इंटरनेट कनेक्शन, पूरा एक डेटा कार्ड, वो सबको जो है उपलब्ध करवा दिया गया है और वो सब और जहाँ आवश्यकता होगी वहाँ उपलब्ध करवा दिया जाएगा। तो ये सारा काम अपना हो जाएगा। उसके बाद जब डोर टू डोर कैंपेन का अपन जाते हैं तो मैंने कहा दो बार अपने को कैंपेन के लिए जाना है और उस दो बार की कैंपेन में अपने को किस तरह से काम करना है वो थोड़ा सा मैं आपके सामने रख रहा हूँ। दो बार के कैंपेन में जो है सबसे पहले हम राजनीति से बात ना शुरू करें, क्योंकि राजनीतिक व्यवस्थाएं ऐसी हो चुकी हैं कि लोगों की इस पूरी प्रक्रिया से घृणा सी हो चुकी है। तो बात शुरू करनी अपने को योग से। हमारे सब पूर्वज योगी थे, भगवान राम, कृष्ण, शिव सब हमारे महापुरुष योगी थे। हम सबको योगी बनना है, निरोगी बनना है और एक एक मानव के भीतर जो महामानव होने की शक्ति है, सामर्थ्य है, हर एक इंसान के भीतर भगवान है, नर में नारायण प्रकट करना है, हर एक मानव को महामानव बनाना है। और आपके भीतर की जो क्षमताएं जब वो जागृत होंगी तब आप जो है रोग से, नशा से बचेंगे। रोगों में, नशा में देश का करीब बीस लाख रुपए खर्च हो रहा है और चारों तरफ तनाव से लेकर के बीपी, शुगर से लेकर के सब बीमारी है। तो योग का जो मुख्य पैकेज है, आठ प्राणायाम, बारह आसन, सूर्य नमस्कार, बारह व्यायाम, ये सब जो है वो आ, आपको ये जब 23 मार्च को योग महोत्सव होगा तो उसमें सब बेसिक कोर्स तो सबको बताएंगे ही, सिखाएंगे। सबसे बड़ी बात होगी कि एक साथ जब करोड़ों लोग योग करेंगे, इससे पूरी दुनिया के अंदर भारत को गौरव बढ़ेगा। और इस काम के लिए आप हाँ से हम चाहते हैं कि आप सब परिवार उस योग महोत्सव में भाग लें। फिर उनके घरों पर स्टिकर लगाने के लिए आप पूछ लेंगे तो बहुत अच्छे अच्छे जिनमें विचार हैं, ऐसे अच्छे सदुपदेशों वाले अच्छे विचार, क्योंकि विचार की शक्ति सबसे बड़ी शक्ति होती है। विचार से आदमी अच्छा या बुरा बनता है, ईमानदार या बेईमान बनता है, महान या नीच बनता होता है। तो वो, वो अच्छे विचारों के स्टिकर वो दिए जाएंगे, उनसे पूछ करके आप उनके घरों में फिर झंडा भी लगा सकेंगे, आपके थैले में एक झंडा होगा। तो ये अब, अब उससे जब योग वाली बा, बात जब पूरी हो जाए तो उनसे आप बात करना है कि आप भी, आप क्या चाहते हैं, आप, आप भी तो ये चाहते हैं कि देश में एक अच्छा प्रधानमंत्री बने और दे, जो है देश का ये एक हज़ार लाख रुपए लूटा हुआ देश का धन मिले, भ्रष्टाचार मुक्त जो है एक व्यवस्था देश में तैयार हो, मिनिमम जो है गवर्नमेंट हो और मैक्सिमम गवर्नेंस हो, इस तरह का एक पूरा सिस्टम आप भी तो चाहते हैं। तो वो सब कोई अच्छी बात को कोई, कोई ना नहीं कर सकता। तो जब ऐसी बातें शुरू करते हैं तो बोले आप क्या चाहते हैं कि इस देश के अंदर अच्छे लोगों का एक वोट बैंक होना चाहिए कि नहीं? तो बोले आ, और अच्छा एक ऐसा प्रधानमंत्री देश को मजबूत मिलना चाहिए कि नहीं कि जो इस देश को आगे ले जा सके। तो जो है कुछ लोग तर्क वितर्क करेंगे तो हम उनको जो है उनका माइंडसेट चेंज कर सकेंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। क्योंकि जो है जब लोगों का माइंडसेट चेंज करके उनको आतंकवादी उनको जो है बनाया जा सकता है, तो हम उनको राष्ट्रवादी, अध्यात्मवादी और मानवतावादी क्यों नहीं बना सकते? तो हमें लोगों का माइंडसेट चेंज करना है। ये है डोर टू डोर कैंपेन का पर्पज। तो इसमें अपने को क्या क्या करना है वो ज़रा सुनना। तो उनको सबसे पहला काम कि आप चाहते हैं कि एक देशभक्त लोगों का वोट बैंक बने, तो हम आपसे निवेदन करेंगे कि आप अपना जो, जो वोटर आईडी है वो लेकर के आए। तो एक उनके हर एक आदमी के पास में जो है मतदाता पहचान पत्र होता है। तो उस जो है मतदाता पहचान पत्र में वोटर आईडी कार्ड में उसका वोटर आईडी नंबर होता है। तो उसका वोटर आईडी नंबर एक टेलीफोन उनके उनका टेलीफोन लेकर के उनके घर वालों के टेलीफोन नंबर से उनका वोटर आईडी नंबर, इतना तो सारे हमारे कार्यकर्ता जानते हैं, एक छोटा सा एसएमएस करना है, उनका वोटर आईडी नंबर एक घर में कम से कम दो वोटर तो होते हैं पति पत्नी के, यदि छोटी भी फैमिली है तो, नहीं तो एक घर में औसत पांच वोटर होते हैं। तो हमको चार से पांच लोगों का, और यदि कोई बड़ी फैमिली है तो एक बार में एक मोबाइल से दस लोगों तक का हम वोटर आईडी कार्ड उसमें जो है वो डाल करके वोटर आईडी कार्ड जो है वो उसके अंदर हमने ऐसा मोबाइल के अंदर हमने एंटर कर दिया।
वो तो इतना तो सब एसएमएस करना जानते हैं। तो वोटर आईडी नंबर टाइप किया, वोटर आईडी नंबर टाइप करने के बाद एक से दस तक हम एक, एक ही फ़ोन से हम ये एसएमएस कर सकते हैं। तो एक से दस लोगों का वोटर आईडी कार्ड हमने, वोटर आईडी नंबर हमने टाइप किया। फिर जो कार्यकर्ता भेज रहा है वो अपना मोबाइल नंबर जो है उसके साथ अटैच कर दे। दोबारा से सुने, वोटर आईडी नंबर को टाइप करें। वोटर आईडी नंबर टाइप करने के बाद जो वॉलेंटियर उस नंबर को भेज रहा है, स्पेस दे करके वो अपना नंबर उसके अंदर डाल दे। फिर किस नंबर पर ये एसएमएस करना है, तो ज़रा सब सुन भी लें और पूरे देश के लोगों को इसको अब डिस्ट्रीब्यूट कर दें इस नंबर को कि भाई नेशनलिस्ट वोट बैंक के लिए, देश के लिए देशभक्तों का वोट बैंक हम बना रहे हैं और इसके लिए सब लोग अपना वोटर आईडी नंबर इस फोन नंबर पर एसएमएस करें। ये नंबर है nine double zero eight seven. मुझे ये नंबर याद है तो आपको भी हो जाएगा, बहुत आसान है। दो बार इसको रिपीट करना है, nine double zero eight seven, nine double zero eight seven पर ये आपको अपना वोटर आईडी जो है, जो नंबर है, इसको एसएमएस करना है। बस इतना सा काम करना है। तो ये जो है एक छोटा सा काम है, इसके द्वारा देश की तकदीर और तस्वीर बदल जाएगी। और इसी नंबर के ऊपर एक मिस कॉल भी कर दे, बस। ये जो है इतना आसान काम है, कोई भी कार्यकर्ता आसानी से इसको कर सकता है। तो ये
Voter I D card number type.
ये तो वोटर आईडी कार्ड के लिए पहले जो है वो, वो था, और बाद में मिस कॉल भी इससे कर देना। तो मिस कॉल करने के लिए जो है आप वोटर आईडी नंबर टाइप किया और फिर उसके बाद में मैंने कहा एक से दस लोगों का नंबर टाइप किया और उसका स्पेस दे करके फिर अपना नंबर कार्यकर्ता ने उसके अंदर ऐड कर दिया। नंबर उस घर के लोगों का यूज़ करना है जिससे कि उसके ऊपर फिर मैसेज भी आते रहेंगे कंटिन्यूअस। नंबर अपना यूज़, फ़ोन नंबर अपना यूज़ नहीं करना, उन्हीं लोगों का यूज़ करना, उसमें उनका कोई चार्ज नहीं लग रहा है। वो जो है वो बस एक उनका नंबर, फ़ोन नंबर लेकर के उन्हीं के नंबर से और वो जो है उनका वोटर आईडी नंबर उसमें टाइप करके एक से दस लोगों का और अपना नंबर उसकी उस उन्हीं के नंबर में, जब उनके वोटर आईडी के बाद अपना कार्यकर्ता अपना नंबर उसी के अंदर डाल करके और एसएमएस कर दिया nine double zero eight seven, nine double zero eight seven, और उन्हीं के नंबर से एक बार उसके ऊपर मिस कॉल भी कर दे। बस ये दो काम करने हैं, तो दो काम हो गए, मिस कॉल भी हो गया। तो मिस कॉल होने से आपके पास में लगातार इंफॉर्मेशन आती रहेंगी और दूसरा जो है आपका जो है वोटर आईडी चला गया। ऐसे हम करीब 50 से 60 करोड़ वोटर्स तक पहुंचेंगे।
करीब 10 से 12 करोड़ घरों तक अपने कार्यकर्ता पहुंचेंगे। एक जिले के अंदर करीब करीब ढाई लाख घरों तक हमारे कार्यकर्ता जाएंगे। एक कार्यकर्ता ने 500 घर लिए, एक कार्यकर्ता 500 घर, और मैंने कहा कम से कम 20 घर तक तो हम रोज जा सकते हैं, अपना नौकरी पैसा सब करते हुए। और जो सुबह से शाम तक इसी काम को करने में लगे हो तो एक ही दिन, एक ही दिन में 500 घरों तक जा सकते हैं। जैसे मैं जाऊंगा, मैं 1 मार्च को खुद 500 घरों में जाऊंगा एक दिन में ही। तो जब मैं एक दिन में 500 घरों में जा सकता हूं तो आप 20-25 दिन में क्यों नहीं जा सकते? तो एक चरण हमारा 23 मार्च तक पूरा हो जाएगा योग महोत्सव तक, फिर दूसरा अपना चरण वो 24 मार्च से शुरू हो जाएगा। अब ये एक काम होने से क्या होगा कि उन लोगों को फिर हम कि भाई vote for nation, vote for corruption free India, vote for bringing back black money, vote for Modi, इसको लास्ट में कहना है। भाई आप देखना चाहते हो मोदी को प्रधानमंत्री, तो ऐसे नहीं बनेगा प्रधानमंत्री, आपको खुद इसमें पहल करनी पड़ेगी। और आप यदि मोदी को प्रधानमंत्री बनाते हैं तो आपके बच्चों को रोजगार मिलेगा। आप मोदी को प्रधानमंत्री बनाते हैं तो आपको गैस, डीजल, पेट्रोल हम आधे दाम पर उपलब्ध कराएंगे। आप मोदी को प्रधानमंत्री बनाते हैं तो सारा टैक्सेशन हम खत्म करवाएंगे, टैक्सेशन टेररिज्म से, इकोनॉमिक अनार्की से देश को मुक्ति दिलाएंगे। आप मोदी को प्रधानमंत्री बनाते हैं तो हम देश में अपनी भाषाओं को गौरव दिलाएंगे। आप मोदी को प्रधानमंत्री बनाते हैं तो इस देश में से हम गौ हत्या पर पूर्ण प्रतिबंध लगवाएंगे। ये बहुत बड़े मुद्दे हैं। तो उस व्यक्ति से आप जो है ये सारी बातें इसमें लिखी हैं, वोटर हैं भारत के भाग्य विधाता में, कि मोदी के प्रधानमंत्री बनने से भारत स्वाभिमान के मुद्दे कैसे पूरे होंगे, और क्योंकि उस समय आचार संहिता भी लागू हो जाए तो इसलिए हमने संकेतों में कुछ बातें लिखी हैं, तो जो है वो भी चीज़ें लोगों तक पहुंच जाएंगी। तो आपसे मैं ये बातें मुझे कहनी थी, और ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। एक, एक छोटे से काम से हिंदुस्तान की सत्ता और व्यवस्था हम बदल डालेंगे। और अभी बस मैं अपनी बात को पूरा करता हुआ आप, आपको प्रश्नों के लिए आमंत्रित करूंगा। एक बार फिर से मैं कुछ चीज़ों को दोहरा देता हूं और उसके बाद में जो लाखों कार्यकर्ता हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनके साथ में हम सीधी बात करेंगे, प्रश्नोत्तर करेंगे, उनसे सीधा संवाद भी करेंगे। तो मैं एक बार फिर से कुछ चीज़ों को दोहरा रहा हूँ। अपने को यह जो आज बैठक हुई है एक साथ अपनी 640 जिलों की जो है समितियों के साथ इन, इन इस बैठक में हमने नौ सौ छियासठ, nine six six, nine hundred sixty six जो है फ़ोन नंबर्स पर एक साथ हमने बात की है और उसके वहाँ पर सैकड़ों कार्यकर्ता एक एक ज़िले पर बैठ करके इस बातचीत में सीधे सम्मिलित हुए हैं। अब मैं उनके साथ में आगे का संवाद आगे बढ़ाऊं उससे पहले कुछ चीज़ों को निष्कर्ष के रूप में, निचोड़ के रूप में एक बार जो है वापस उनको रिपीट करना चाहूँगा। एक बात तो ये कि आपको 23 फरवरी को क्षेत्रीय बैठकें लेनी है। तेईस फरवरी को क्षेत्रीय बैठकें लेकर के जो आज मैं आपको निर्देश दे रहा हूँ, ये निर्देश आपको उन तक भी संप्रेषित करना है। और दूसरी बात इसमें है कि आपको ए, जो है 28 फरवरी तक, दूसरी बात बहुत महत्वपूर्ण है, 28 फरवरी तक सभी जिलों को, सभी समितियों को जो मूलभूत सामग्री है, झंडे हैं, बैच है, झोला है, टी शर्ट है, अंगवस्त्र है, ये सब मिल जाएगा। और एक एक का फार्म जो है सिक्स बोलते हैं उसको, फार्म सिक्स भी उसका फॉर्मेट सबको मिल जाएगा। वो अपने भारत स्वाभिमान के वेबसाइट से आप सभी लोग डाउनलोड कर सकेंगे। और एक एक कार्यकर्ता में के झोले में एक फार्म सिक्स भी रहेगा और फार्म सिक्स के जरिए हमें नए वोटर्स का जो है ये उसको वोटिंग लिस्ट में नाम दर्ज करवाना है और उसको नए वोटर्स को आईडी कार्ड हमें इशू करवाना है। तो फार्म सिक्स सबके झोले में रहेगा और योग महोत्सव का पत्रक, स्वदेशी पत्रक, एक एक स्टिकर और जो है भारत के वोटर हैं भारत के भाग्य विधाता, वोटर हैं भारत के भाग्य विधाता, ये ये पत्रक आपके झोले में रहेगा। अब उसमें क्या, और एक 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 कार्यकर्ता के झोले के अंदर एक एक सूची भी रहेगी जिसमें ईआरओ, इलेक्शन रिटर्निंग ऑफिसर उसको बोलते हैं, ईआरओ, और एक बीएलओ, जो बूथ लेवल ऑफिसर होता है जो नए वोटर्स का रजिस्ट्रेशन करता है, उनका वोटर लिस्ट में नाम उनका दर्ज करता है। तो एक बीएलओ और ई जो है ईआरओ का जो नाम एड्रेस होगा उसके साथ जो है वो वहाँ पर जो है नए वोटर्स का फिर रजिस्ट्रेशन हो सकेगा, वो भी आपको हम उपलब्ध कर, करवाएंगे कार्यकर्ताओं को। अब आगे जाकर के कैसे काम करना उसको मैं एक बार से दोबारा से कह देता हूँ। एक तो सभी कार्यकर्ताओं को कार्य विभाजन करके उनकी लिस्ट आपको 28 फरवरी तक मुख्यालय में भेज देनी है। माने 28 फरवरी तक एक कार्यकर्ता को जो 500 घरों का एरिया दिया गया, एरिया का नाम, कार्यकर्ता का नाम, एक जिले से जिला, तहसील और नीचे जो वार्ड और प्रखंड स्तर पर किस कार्यकर्ता को कितने कौन कौन से गांव दिए गए हैं, तो एक कार्यकर्ता को 500 घरों की जिम्मेदारी लेगी। तो कौन सा एरिया किस कार्य कार्यकर्ता का नाम, कार्यकर्ता का एरिया, ये 500 कार्यकर्ताओं के नाम 28 फरवरी तक हमारे पास में आ जाने चाहिए। उनको फिर एक मार्च से जब डोर टू डोर जाएंगे तो उनको पहले योग के बारे में बताना और फिर उनका एक वोटर आईडी नंबर का एसएमएस करना है nine double zero eight seven पर, nine double zero eight seven ये नंबर है, nine double zero eight seven, nine double zero eight seven. तो ये जो है नंबर पूरा हो गया nine double zero eight seven, nine double zero eight seven. ये नंबर बहुत इजी है जो सबको याद हो जाता है। नौ double zero eight seven नौ डबल ज़ीरो एट सेवन। तो बहुत आसान नंबर है, nine double zero eight seven nine double zero eight seven. इस पर एस एम एस करना। एक मोबाइल से एक से दस लोगों का वोटर आईडी नंबर एसएमएस कर सकते हैं और उसको जो है इस नंबर पर कार्यकर्ता अपना भी स्पेस स्पेस देकर के अपना नंबर भी इसके अंदर डाल देगा कि जिससे कार्यकर्ता को भी निरंतर अपडेट रहेगा कि जो आपने 500 घरों तक में जा करके जो करीब जो है 500 घरों में कम से कम जो है दो ढाई हज़ार वोटर्स का आप जो है ये मैंने कहा ना देशभक्तों का वोट बैंक बनाने का अपने काम किया, बहुत बड़ा काम आपके लिए होगा। आप इतना ही काम कर देंगे तो देश में सब कुछ बदल जाएगा। आप कई बार सोचते रहते हैं कि कैसे बदलेगा देश, आप ही बदलेंगे देश।
Swami Ramdev ji.